नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 13 जून 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। कौन-कौन सी न्यूज़ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, कौन-कौन से आर्टिकल्स डिस्कस करने वाले हैं। तो बेसिकली एक आर्टिकल में तो इंडिक सिविलाइजेशन की बात कर रहे हैं शशि थरूर साहब, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगा नहीं, एक आइडियोलॉजिकल व्यू पॉइंट दे रहे हैं, इस प्रकार के आर्टिकल्स में नहीं टेकअप करता हूँ। बोरिस जॉनसन के समय सामने क्या प्रॉब्लम निकल के आ रही है, ऐसी क्या एक्टिविटीज़ करी हैं बोरिस जॉनसन ने जिससे उनकी कुर्सी खुद खतरे में आई है और उसको बचाने के लिए वो क्या कर सकते हैं, क्यों उनसे लोग नाराज़ हैं, जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इन्होंने अभी के लिए सर्वाइव कर लिया है वो लंबे समय तक फिर से नहीं आएगा, इसकी क्या गारंटी है, इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। फिर अफगानी वुमेन के राइट्स रिस्क पे है, ऐसा बोल रही शांति मारिया डिसूजा जी, क्या बोल रही हैं इसको समझने की कोशिश करेंगे। फिर नेक्स्ट नवीन पटनायक और जो बीजू जनता दल है ये उड़ीसा की पॉलिटिक्स में कितना डोमिनेंट है, इसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। फिर जनवरी 2021 में जब जो बाइडेन इलेक्शन जीत गए थे तो यूएस Capitol के ऊपर एक अटैक हुआ था और मोस्ट प्रॉब्ली ऐसा बताया जाता था कि इस अटैक को खुद डोनाल्ड ट्रंप ने इंस्टिगेट किया था। तो डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट जो केस वगैरह चल रहा है इसको लेके, क्या फोर्टीन्थ अमेंडमेंट इन्वोक किया जाएगा, क्या डोनाल्ड ट्रंप को अगले प्रेसिडेंसी चुनाव से अलग किया जाएगा, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। फिर बात करिए ओमिनिबस प्रोसिक्यूशन। ओमिनिबस प्रोसिक्यूशन देखिए दिल्ली पुलिस ने रिसेंटली बहुत सारे केसेस रजिस्टर कर लिए, तो कि ओवैसी के अगेंस्ट भी केस रजिस्टर कर लिया, यति नरसिंहनाथ के अगेंस्ट भी केस रजिस्टर कर लिया। मतलब बेसिकली जिन्होंने भी धर्म के नाम पे कुछ इंस्टिगेटरी भाषण दिए उनके अगेंस्ट केस रजिस्टर कर लिया। अब इस प्रकार से अगर आप केसेस रजिस्टर करोगे तो स्पेसिफिक तरीके से जिसने गलती की है उसकी आप कह लो you know investigation नहीं हो पाएगी। अगर किसी ने कुछ गलत बोला उसकी स्पेसिफिक इंडिविजुअल बेसिस पे इन्वेस्टिगेशन हो तो आप कह सकते हो कि हाँ भाई आपने यहाँ पे कुछ ना कुछ लॉजिकल किया है, किसी ना किसी को गलती करने पे सजा दी है। बट ओमनी बस 10-15 को खींच लिया केस में और उसको एडजुडिकेट कर दिया, वो एक सही अप्रोच नहीं है। इसके बारे में बात करेंगे। और फिर विजिलेंटिज्म की बात हो रही है यहाँ पे, रुचि गुप्ता जो ओवरऑल किस प्रकार से बीजेपी को आना जाना चाहिए, ये जो हिंदू धर्म के नाम पे लोग भड़काऊ भाषण देते हैं ये नहीं होने चाहिए, तो कुछ बीजेपी पार्टी को नसीहत देती है नजर आ रही है। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल को मैं थोड़ा स्किप कर रहा हूँ, आप चाहे तो अलग से पढ़ सकते हो। ऑलरेडी 5 आर्टिकल्स है डिस्कस करने के लिए, इनको डिटेल में देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीज़ों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के या सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें, दोनों ही आपको लाइक बटन के बगल मिल जाएंगे। लाइक बटन जरूर दबाइए, शेयर और कॉमेंट जरूर करिए, इससे video का एंगेजमेंट बढ़ता है, यूट्यूब वीडियोज़ को और लोगों को रिकमेंड करता है। फिर क्या बताया जा रहा है, देखिए वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को बोरिस जॉनसन सर्वाइव कर गए हैं। इनके बैक बेंचर्स, मतलब आप कह सकते हो कि इनके पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर, लेकिन बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली एक्टिव नहीं है, थोड़ा शान है, मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म नहीं है, तो बैक बेंचर्स बोल दिया। तो बैक बेंचर्स ने 6 जून को जो कंजर्वेटिव पार्टी के हैं उन्होंने बोरिस जॉनसन के against no confidence motion introduce कर दिया 6 जून को।
बहुत सारे आप कह लो लगभग इनके ही पार्लियामेंट्री कलीग्स, 40% पार्लियामेंट्री कलीग्स ने इनके अगेंस्ट वोटिंग दी, बट ऑब्वियसली बात है 50% का मार्क क्रॉस नहीं हो पाया, इसीलिए यहाँ पे बोरिस जॉनसन अपनी कुर्सी पर बने हुए हैं। अब कंजर्वेटिव पार्टी के नियम कानूनों के हिसाब से 12 महीने तक दूसरा नो कॉन्फिडेंस वोट लेके नहीं आया जा सकता, मतलब एटलीस्ट 12 महीने तक तो अपनी कुर्सी पर बैठे रहेंगे बोरिस जॉनसन साहब। लेकिन ऐसा सुनने में आ रहा है कि इनकी ही पार्टी मेंबर्स इस बात की प्लानिंग कर रहे हैं कि भाई एक बार अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं पास होता है तो 12 महीने तक वो बंदा कुर्सी पर बैठा रहेगा, इस नियम कानून को हटाओ। तो बेसिकली जॉनसन ने अपनी प्रीमियरशिप के समय पे कौन-कौन से नियम कानून हटाए, इनके अगेंस्ट वॉइसेस क्या-क्या आ रही हैं, ओवरऑल क्या पूरा का पूरा सिनेरियो है ब्रिटेन की पॉलिटिक्स में, की हल्की फुल्की झलक यहाँ पे दी गई है। मिस्टर जॉनसन ने इस नो कॉन्फिडेंस मोशन को सर्वाइव करने के बाद बोला है कि भाई मैं कहीं ना कहीं अपनी प्रीमियरशिप को, अपनी लीडरशिप को चेंज करूंगा। ये जो इलेक्टोरेट, मेरी जनता मुझसे नाराज है, इनके बारे में बातचीत करूंगा। ये जो बैक बेंचर्स मेरे पार्टी के मेंबर मुझसे नाराज है, इनके बारे में मैं बात करूंगा। अब इनके ऊपर इल्जाम क्या लगे? एक तो इंग्लैंड की जनता बोरिस जॉनसन से कोविड नाइन्टीन रेगुलेशन को तोड़ने की वजह से नाराज है। जब इंग्लैंड के अंदर एक बहुत ही स्ट्रिक्ट कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन लगाया जा रहा था, तब जो पार्लियामेंट की आगे बगल में जो डाउनिंग स्ट्रीट है, डाउनिंग स्ट्रीट पे पार्टी करते पाए गए थे बोरिस जॉनसन साहब और उनके मिनिस्टर्स। तो इस बात को लेकर इंग्लैंड के लोग बहुत नाराज हो गए कि एक तरफ तो भाई इंग्लैंड के लोग घरों में बंद हैं और बोरिस जॉनसन खुलेआम पार्टी कर रहे हैं, उसकी फोटो वगैरह मीडिया में रिलीज हो गई। ऋषि सुनाक के अगेंस्ट भी केस हो गया। हालांकि जब बोरिस जॉनसन को ट्राई किया गया तो इनको केवल एक बर्थडे पार्टी के लिए सजा दी गई। हालांकि बहुत सारी ऐसी पार्टीज हुई थी जिसमें ऐसा कहा जाता था कि बोरिस जॉनसन अटेंडेंट थे। मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने 12 लॉकडाउन वायलेशंस के लिए तिरासी पीपल के अगेंस्ट 126 फाइन लगाए। मतलब अब एक्शन तो लेना ही था, जब लोगों को पता चला है कि भाई डाउनिंग पार्टी स्ट्रीट्स हुई हैं तो कुछ ना कुछ एक्शन तो लेना पड़ेगा। यूके एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। तो इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखो, बोरिस जॉनसन को एक ऐसे लीडर की तरह देखा गया जो कि ओवरऑल अपने आप को बाकी देश के लोगों से बराबर नहीं दिखा रहा, अपने आप को कुछ स्पेशल प्रिविलेज दे रहा है। ये पार्लियामेंट मतलब ये आप कह सकते हो इंग्लैंड के अंदर तो देखो यहाँ पे नहीं चल पाएगा, जो कि प्राइम मिनिस्टर खुद रूल्स और एग्रीमेंट्स के लिए डिसरिगार्ड कर रहा है। अब इसमें एक और चीज है, यहाँ पे एक मतलब इंग्लैंड के अंदर एक अनरिटन कन्वेंशन है कि भाई अगर आपका पब्लिक परसेप्शन खराब हो रहा है, ठीक है ना, अगर आप कुछ गलती कर रहे हो और वो गलती मॉरल बेसिस पे बहुत ज्यादा बड़ी है तो बिना कहे आप अपना रिजिग्नेशन दोगे, ठीक है। तो जो अनस्पोकन रूल बुक है वो ये बोलती कि प्राइम मिनिस्टर या कोई दूसरा मिनिस्टर कोई बड़ी कंट्रोवर्सी में फंसता है तो बिना उसके अगेंस्ट कोई चार्ज लगाए, बिना उसके अगेंस्ट कोई आप कह लो you know media में स्टेटमेंट्स हुए, ट्रायल हुए, वो अपनी कुर्सी पर से रिजाइन कर दे। लेकिन बोरिस जॉनसन ने यहाँ पे अपनी कुर्सी पर से रिजाइन करने से मना कर दिया। तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि भाई यूनाइट ये जो यूनाइटेड किंगडम है यूनाइटेड किंगडम में हर चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी हुई नहीं है। आपको पता होना चाहिए यूनाइटेड किंगडम एक ऐसी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है जिसका अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब समझते हो? इंडिया में रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है तो कॉन्स्टिट्यूशन की किताब में सब कुछ लिखा हुआ है। अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कॉन्स्टिट्यूशन एग्जिस्ट करता है, लेकिन इंग्लैंड में जो अलग अलग स्टैट्यूटरी लॉज है इनको मिला दो तो कॉन्स्टिट्यूशन बन जाएगा, कोई अलग से कॉन्स्टिट्यूशन की किताब नहीं लिखी है, समझ गए? और इसी कॉन्स्टिट्यूशन की आप कह लो प्रिंसिपल्स के अंदर कुछ अनरिटन कन्वेंशंस हैं जिनको हमेशा से ही इंग्लैंड की पॉलिटी में माना जाता है। एक कन्वेंशन ये है कि अगर किसी लीडर के अगेंस्ट कोई बड़ा इल्जाम लगा है तो वो लीडर चुपचाप से रिजाइन कर देगा बिना कंट्रोवर्सी में आए, लेकिन यहाँ पे रिजाइन करने से भी बोरिस जॉनसन ने मना कर दिया। तो इस बात को लेके और गुस्सा है। फिर भाई Northern Ireland protocol, Brexit withdrawal के बाद जो, जो नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल साइन हुआ है, इसके चलते ओवरऑल नॉर्दर्न आयरलैंड कंट्री, फिर ये जो आयरलैंड है, बेसिकली देखा जाए तो नॉर्दर्न आयरलैंड रिपब्लिक, बेसिकली जो आयरलैंड का आइलैंड है ना, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड साउथ की तरफ पे, वो यूरोपियन यूनियन का मेंबर हो। नॉर्थ में जो आयरलैंड वाली टेरिटरी वो यूके की मेंबर है। अब नॉर्दर्न आयरलैंड और बाकी रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड में बीच में कोई भी ट्रेड कस्टम्स बैरियर नहीं है, लेकिन ये कस्टम्स बैरियर नॉर्दर्न आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच में बन जा रहे थे। तो बेसिकली इंग्लैंड को नॉर्दर्न आयरलैंड में सामान पहुंचाना मुश्किल हो पा रहा है। तो बोरिस जॉनसन ने क्या बोला कि ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड का इलाका है इसको मैं रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से बिल्कुल अलग कर दूंगा, बिल्कुल तोड़ दूंगा। अब इस बात को यूरोपियन यूनियन में भी लेके गुस्सा है और आयरलैंड में भी गुस्सा है। बहुत सारे लोग ये बोलने लगे कि जो नॉर्दर्न आयरलैंड इंग्लैंड का पार्ट है ये इंग्लैंड से टूट के अलग हो जाएगा। तो ये सारी कंट्रोवर्सी चल रही है। उसके साथ साथ भाई जो रिफ्यूजीज को सेटल करने का आइडिया है, रवांडा, आप देखिए रवांडा से भागे हुए बहुत सारे रिफ्यूजीज यूनाइटेड किंगडम में पहुंचे थे। बोरिस जॉनसन का बोलना है कि भाई ये यूनाइटेड किंगडम में इलीगली घुसे, इनको वापस रवांडा भेजो। तो इस बात को भी लेके जो ह्यूमन राइट्स वाले हैं वो थोड़ा पीछे पड़े हुए हैं। और भी बहुत से कंसर्न्स है आपके कहाँ पे, यूके के अंदर। यूके के अंदर कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस है, महंगाई बढ़ रही है, लिविंग स्टैंडर्ड्स गिर रहे हैं, एनर्जी की कॉस्ट बढ़ रही है। कहीं ना कहीं ये जो रशिया यूक्रेन वॉर में प्रो यूक्रेन वाला जो स्टैंड है वो डोमेस्टिकली कहीं ना कहीं इंग्लैंड के लोगों को परेशान कर रहा है। तो ये सब चीज़ें भी कहीं ना कहीं बोरिस जॉनसन के अगेंस्ट जा रही हैं। बोरिस जॉनसन का जो प्लान था कि अफोर्डेबल होम्स बनाएंगे ब्रिटेन की जनता के लिए, वो प्लान भी ग्राउंड लेवल पर उतनी तेज़ी से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया है। इमिग्रेशन की क्राइसिस को लेके भी कहीं ना कहीं बोरिस जॉनसन से यहाँ पे नाराज़गी है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं बोरिस जॉनसन के ऊपर इकट्ठी आ रही हैं। और ओवरऑल ये जो ब्रेग्जिट का पूरा का पूरा मूवमेंट है, बहुत हार्ड लाइनर ब्रेग्जिटियर हैं आपके ये बोरिस जॉनसन साहब। बोरिस जॉनसन साहब का क्या है कि भाई नहीं, हमें तो यूरोपियन यूनियन से अलग होना। अब यूरोपियन यूनियन से अलग तो हो गए, लेकिन अब इंग्लैंड और यूरोप के बॉर्डर के बीच में बहुत सारे चेक्स लग गए हैं। इंग्लैंड का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर था यूरोपियन यूनियन। अब ऑब्वियस सी बात तो ट्रेड के ऊपर इंपैक्ट आएगा। यूरोपियन यूनियन के अंदर कोई चीज़ भेजनी तो यूरोपियन यूनियन के लॉज ब्रिटेन के प्रोडक्ट्स के ऊपर अप्लाई होंगे।
प्लस ब्रिटेन में जो यूरोपियन यूनियन से आके लोग काम करते थे वो भी कहीं ना कहीं यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट हुआ। तो इन सब रिस्ट्रिक्शंस के चलते इंग्लैंड की इकोनॉमी पे एक इम्पैक्ट आया, एक शॉक आया है और वो शॉक लोगों पे पड़ा है और इस बात के लिए कहीं ना कहीं ब्रिटिश जॉनसन, ये बोरिस जॉनसन को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। प्लस रिसेंटली कुछ टैक्सेस को बढ़ाया है आपके बोरिस जॉनसन ने, इसको लेके भी बताया जाता है कि थोड़ी बहुत नाराजगी है। तो कुल मिला के लोग बोरिस जॉनसन से इंग्लैंड के अंदर खुश नहीं है, बहुत अलग अलग वजहों से। कितने लंबे समय तक बोरिस जॉनसन अपनी कुर्सी पर रह पाते हैं, this only time can tell. ठीक है भाई। फिर next, Afghan women are at risk. The growing restrictions on women rights debunk the myth that Taliban 2.0 is moderate और रिफॉर्म। रिसेंटली एक इंटरव्यू हुआ सीएनएन के द्वारा 17 मई को, अफगान के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं और हकानी नेटवर्क के जो हेड है सिराजुद्दीन हकानी, इन्होंने बोला कि देखो भाई स्कूल खुल गए हैं जो मार्च से बंद थे और जल्दी ही आपको अच्छी न्यूज़ मिलेगी। ये ऐसा हिंट देने की कोशिश कर रहे थे कि हाँ भाई लड़कियां भी जल्दी स्कूल जाने लगेंगी, ये जो तालिबान ने वुमेन और गर्ल फ्रीडम के ऊपर जो कर्ब लगाता है इस कर्ब को हम जल्दी हटा देंगे, ऐसा कुछ यहाँ पे बोला। अगस्त 2021 में तालिबान ताकत में आ गया था, स्कूल बहुत लंबे समय से बंद है। उन्होंने बोला कोरोना, हालांकि बाकी भी वजह हैं, लड़के भी स्कूल नहीं जा रहे थे, लड़कियां भी स्कूल नहीं जा रही थी। अब स्कूल खुले तो लड़के तो स्कूल जाएंगे, बट लड़कियां जाएंगी नहीं जाएंगी इसका कोई अनाउंसमेंट नहीं आया। तो सिराजुद्दीन हकानी बोल रहे हैं कि नहीं भाई जल्दी अनाउंसमेंट आएगा, लड़कियों को हम स्कूल भेजेंगे। अब बात यह है कि जब से तालिबान ताकत में आया है ये एक मॉडरेशन वाला एलिमेंट दिखा रहे हैं ताकि ये इंटरनेशनल एक्सेप्टेबिलिटी गेन कर सकें, जो इंटरनेशनली अफगानिस्तान का पैसा फंसा है वो इनके पास आ सके, इंटरनेशनल एड आ सके, ये सब चीज़ें तालिबान चाहता है। लेकिन ओवरऑल ऑथर यहाँ पे ये बोल रही हैं, तो अर्ली 1990s में जो भी गेन्स, मतलब जो भी तालिबान ने किया था, हम सबने देखा था किस प्रकार से वुमेन राइट्स को ट्रैम्पल किया गया। उसके बाद अफगान, अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के अगेंस्ट यूएस ने एक लंबा वॉर छेड़ा, अलकायदा के चीफ को मारा गया उस टाइम पे। ओवरऑल आप कह लो कि तालिबान की ताकत को कम किया, तालिबान के कैडर्स भाग के जाके वेस्टर्न पाकिस्तान में छिप गए। और ओवरऑल उस समय पे अफगानिस्तान के अंदर एक ऐसा समय आया जब एजुकेशन की फील्ड में, एम्प्लॉयमेंट की फील्ड में वुमेन गर्ल्स को मौका मिला, मेंस को भी मौका मिला, बट वुमेन और गर्ल्स एक हाईली सेग्रीगेटेड कम्युनिटी है अफगानिस्तान के अंदर, उनको आगे बढ़ने का मौका मिला। ये इस बात से पता चलता है कि 15% थी 2009 में अफगानिस्तान की लेबर फोर्स में फीमेल पार्टिसिपेशन। मतलब अफगानिस्तान की लेबर फोर्स में 100 लोग हैं तो उसमें 15 लेडीज थी 2009 में। ये नंबर 2019 तक हो गया 22%। मतलब कहीं ना कहीं एक इंप्रूवमेंट हो रहा था, कहीं ना कहीं अफगानिस्तान के अंदर वुमेन का पार्टिसिपेशन बढ़ रहा था। गवर्नमेंट में, पार्लियामेंट में, मीडिया में, आप कह लीजिए हेल्थ में, एजुकेशन सेक्टर में, सिविल सोसाइटी में, हर जगह पे वुमेन की जो स्पेस थी वो बढ़ रही थी। अफगानिस्तान एक highly conflict ridden patriarchal society है, स्ट्रक्चर है, वहां पे वुमेन का आगे बढ़ना अपने आप में एक बड़ी बात है। वहां की जो मेन कम्युनिटी है उसको वुमेन बहुत ज़्यादा आगे बढ़ती पसंद नहीं आती, खासकर एक ऐसे मैन को जो कि खुद कुछ ना कर रहा हो, उसकी खुद की कोई काबिलियत नहीं, कुछ नहीं, घर पे बैठा हुआ है, तो उसको तो बिल्कुल ही पसंद नहीं आएगा कि कोई वुमेन ऐसे ऊपर कैसे उठ गई।
और ज़्यादातर ऐसे ही मैंने आपके अफगानिस्तान के अंदर जिससे तालिबान की आइडियोलॉजी को वुमेन राइट्स के अगेंस्ट फ्यूल मिलता है। पार्लियामेंट के अंदर देखा जाए, और मतलब ये तालिबान के आने से पहले जो प्रोविंशियल काउंसिल है कांदाहार की, नंगरहार की, बदख्शान की, हेरत की, बल्ख की, यहाँ पे बहुत सारी आप कह सकते हो जो यंग वुमेन है वो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में सामने आ रही थी, पॉलिटिकली अपने आप को मोबिलाइज कर रही थी। लेकिन ये जितनी भी वुमेन आगे बढ़ी थी, जितना भी इन्होंने यहाँ पे प्रोग्रेस की थी, ये सब प्रोग्रेस अब नीचे की तरफ जा रही है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की एक रिपोर्ट जो कि जनवरी 2022 में आई थी, इसने ये बोला कि तीसरे क्वार्टर ऑफ 2021 में अफगानिस्तान के अंदर जो वुमेन के एम्प्लॉयमेंट लेवल है वो 16 प्रतिशत गिर गए हैं और मेन के एम्प्लॉयमेंट लेवल 6 प्रतिशत गिर गए। और ऐसा बताया जा रहा है कि मिड 2022 तक तालिबान के टेक ओवर से पहले जो वुमेन एम्प्लॉयमेंट था उससे 21 प्रतिशत कम वुमेन एम्प्लॉयमेंट होगा मिड 2022 तक। तो यहाँ पे वुमेन राइट्स बिल्कुल क्लियर तरीके से नीचे गिरते नजर आ रहे हैं और इसको कोई रोकने की कोशिश नहीं कर रहा है। आप क्यों रोकने की कोशिश नहीं कर रहा है? एक तो दुनिया भर की बातचीत इस समय पे तालिबान के साथ हो रही है, तो तालिबान के साथ कैसे ना कैसे करके एंगेज करो। चाइना रशिया अपने अपने लेवल पे तालिबान के साथ एंगेज कर रहे हैं। इंडिया ने भी रिसेंटली एक आप कह लो ये पूरा का पूरा मतलब जत्था भेजा था डिप्लोमेट्स का कि भाई जाओ जाके तालिबान से बातचीत करके आओ, क्योंकि हर कंट्री तालिबान की इंपॉर्टेंस को समझ रहा है और ये इंपॉर्टेंस और बढ़ गई जब से रशिया यूक्रेन का वॉर छुड़ा है। इन सब चीज़ों में ह्यूमन राइट्स का जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है वुमेन राइट्स, ठीक है ना, वुमेन एम्पावरमेंट, ये इग्नोर हो गया यहाँ पे। जब दोहा में इंट्रा अफगान डायलॉग हुआ था, ये जो अशरफ गनी की सरकार की तरफ से जो डेलीगेशन गया था तालिबान के साथ बातचीत करने के लिए, तो अशरफ गनी की तरफ से जो डेलीगेशन गया था उसमें वुमेन भी थी। तो उस समय पे लगा था कि चलो कम से कम तालिबान बैठ के वुमेन्स के साथ बातचीत करें तो आगे कुछ अच्छा करेंगे, बट कुछ भी ऐसा अच्छा नहीं हुआ है। ठीक है भाई, सिराजुद्दीन हक्कानी ने भी यहाँ पे बिल्कुल क्लियर किया कि भाई एजुकेशन अफगान कल्चर के हिसाब से होगी, इस्लामिक रूल्स एंड प्रिंसिपल्स के हिसाब से होगी, और ये जिस प्रकार से इस्लामिक रूल्स और प्रिंसिपल्स को इन्फर करते हैं उसमें वुमेन को काफ़ी हद तक सेग्रीगेट कर दिया जाएगा। ठीक है, ड्रेस कोड यहाँ पे बताया जा रहा है कि वुमेन के ऊपर लगाया जाएगा स्कूल के अंदर। ओवरऑल वुमेन को हिजाब पहनने को बोला जाएगा। हिजाब तो देखिए अपनी मर्जी से भी मुस्लिम वुमेन दुनिया में बहुत सी जगहों में पहनती हैं, बट यहाँ पे ओवरऑल तालिबान का जो ड्रेस कोड है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। और अलग अलग लीडर्स अपने अपने इलाके में अलग अलग प्रकार से लड़कियों के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं। बहुत हद तक लड़कियों को पब्लिक लाइफ में आने की परमिशन नहीं है। तालिबान के जो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर है मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंड, इन्होंने क्या बोला है कि वुमेन शरिया लॉ के हिसाब से काम करेंगी। ओके, जो फीमेल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज थी काबुल में, उनसे बोला घर पे बैठो। केवल उन नौकरियों में जहां पे वो मतलब आदमी काम नहीं कर सकते वहीं पे वुमेन को काम करने की परमिशन दी जा रही है। पहले तो वुमेन बहुत सारी जगहों पे काम कर रही थी, लेकिन अब जहां पे आदमी काम नहीं कर सकते वहीं पे वुमेन काम करेंगे। सात मई को तालिबान के चीफ हिबतुल्लाह अखुंदज़ादा ने क्या बोला कि ऑल कवरिंग बुर्का पहनेगी वुमेन।
तो अलग अलग इलाकों में जो तालिबानी लीडर्स हैं वो एक चीज़ पे तो बिल्कुल तय है कि नहीं भाई, हम ओवरऑल यहाँ पे वुमेन की इंपॉर्टेंस तो नहीं बढ़ने देंगे। तो जो तालिबान का राज उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2001 में था, कुछ कुछ वैसा ही है। और यहाँ पे जो ऑथर हैं जिन्होंने इस आर्टिकल को लिखा है, इन्होंने बोला कि मई 2012 में इन्होंने मौलवी कलामुद्दीन का इंटरव्यू लिया था, जो अफगानिस्तान की तालिबान की general department for the promotion of virtue and elimination of vice की जो डेप्यूटी मिनिस्टर थे, इनसे उन्होंने पूछा था कि भाई आप किस प्रकार से देखते हैं वुमेन राइट्स को, कल की डेट में आपकी सरकार आ जाती है जो कि अब आ गई है इनकी, तो आप वुमेन राइट्स को किस प्रकार से देखोगे? तो उन्होंने बोला कि देखो जब आप एक जर्नलिस्ट हो, आप हेड स्कार्फ पहन के मेरा इंटरव्यू ले सकती हो, तो हम भी अपने वुमेन से ये एक्सपेक्ट करते हैं, हमारी वुमेन हमारे कल्चर के हिसाब से काम करेंगी। ये जो बिना हेड स्कार्फ पहने आज की डेट में टीवी पे ये जो वुमेन्स जर्नलिज्म का काम करते नजर आती हैं ये अफगान कल्चर के अगेंस्ट है। तो बेसिकली वर्क फोर्स में वुमेन बहुत पहले से ही तालिबान को पसंद नहीं आती थी, और चूंकि अब तो तालिबान का राज आ चुका है तो वो इंस्टीट्यूशन तरीके से उसको हटा रहे हैं। और ये बहुत हद तक एक बहुत बड़ा सोशल इंपैक्ट डालेगा, एजुकेशनल इंपैक्ट डालेगा अफगानी सोसाइटी पे, क्योंकि वर्ल्ड बैंक के डाटा के हिसाब से 2019 में अफगानिस्तान के अंदर 36% टीचर्स वुमेन थी, पिछले 20 साल में सबसे ज़्यादा। तो ओवरऑल अगर वुमेन के काम करने के ऊपर आप बैन लगाओगे तो एक तरीके से आप टीचर्स को पढ़ाने से रोक रहे हो। 700 जो फीमेल जर्नलिस्ट थी अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के आने से पहले, उसमें से 100 से कम आज की डेट में जर्नलिज्म का काम कर रही हैं। पूरी दुनिया में यूक्रेन वॉर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है, अफगानिस्तान बैक एंड में जा चुका है। तो कुल मिला के इंटरनेशनल कम्युनिटी को यहाँ पे बहुत कुछ करना पड़ेगा तालिबान के अंदर ये जो वुमेन प्लाइट है इसके ऊपर ध्यान देने के लिए। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही। तो इस आर्टिकल को हमने डिटेल में देखा दोस्तों। फिर अगले आर्टिकल पे चलते हैं। It is Naveen Patnaik all the way. Basically Biju Janata Dal की बात की जा रही है। अभी उड़ीसा में ब्रजराज नगर में बाईपोल हुए और अलका मोहंती वहां से जीत गई, जो कि बीजू जनता दल की कैंडिडेट है। 61.24% वोट्स इन्होंने जीते, 100 में से 61% वोट इनके पास आए, कांग्रेस बीजेपी की कैंडिडेट्स पास तक नहीं थे। अब उड़ीसा के स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में एक मेंबर में से 113 सीटें बीजू जनता दल के पास है। नो डाउट बीजू जनता दल और उनके जो लीडर है Naveen Patnaik, they are the leading party in Odisha, और इनकी लीड को ना कांग्रेस तोड़ पा रहा है और ना बीजेपी तोड़ पा रहा है। और ये सिर्फ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस में नहीं है, ये हमको जो लोकल बॉडी इलेक्शन है उसमें भी देखने को मिल रहा है। जैसे कि जब पंचायत इलेक्शन हुए मार्च 2022 में, तो BJD बीजू जनता दल ने आठ सौ बावन जिला परिषद सीट में से सात सौ छाछठ जीत ली, नब्बे परसेंट, जबकि बीजेपी ने जीती 42, कांग्रेस ने जीती 37। फिर जब अर्बन बॉडी पोल्स हुए सिविक बॉडीज के, तो 108 में से छिहत्तर जीती आपकी किसने, BJD ने, बीजू जनता दल ने।
तो इस कंटेक्स्ट में बीजू जनता दल और उसके लीडर नवीन पटनायक, ये अनडिस्प्यूटेड लीडर निकल के आ रहे हैं कहां पे, उड़ीसा के अंदर। 2019 में जब लोकसभा के पोल्स हुए थे तो बीजेपी ने 8 सीटें जीती थी। अब ऐसा लग रहा था कि बीजेपी थोड़ा आगे बढ़ रही है, जैसे कि लोकसभा पोल्स 2019 में अड़तीस दशमलव चार प्रतिशत वोट जीते पूरे उड़ीसा के अंदर किसने, बीजेपी ने। 8 पार्लियामेंट्री सीट जीती। असेंबली इलेक्शंस में भले ही जीती बीजू जनता दल थी, लेकिन सेकंड नंबर पे कांग्रेस को पीछे छोड़ के बीजेपी आगे आ गई। तो इससे ये लगा कि भाई कहीं ना कहीं उड़ीसा की पॉलिटिक्स में बीजेपी इंपॉर्टेंट हो रही है, बीजेपी धीरे धीरे करके आगे बढ़ रही है। लेकिन बीजेपी की इस राइज को बीजू जनता दल ने रोक दिया, नवीन पटनायक ने रोक दिया। नवीन पटनायक ने बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से यहाँ पे पॉलिटिकल कैंपेनिंग की है। नवीन पटनायक का नो डाउट बीजू जनता दल के ऊपर तो तगड़ा पकड़ है ही, बीजू जनता दल का ओवरऑल स्टेट की मशीनरी के ऊपर बड़ी ही तगड़ा पकड़ है। अगर देखा जाए तो ये जो बाईपोल हुए हैं अभी रिसेंटली 2019 में भी एक बाईपोल हुए थे, वहां पे उन बाईपोल में जो यूनियन मिनिस्टर हैं इस समय की धर्मेंद्र प्रधान साहब, वो हार गए थे। किसके अगेंस्ट? बीजू जनता दल पार्टी के एक मेंबर के अगेंस्ट। 2017 के पंचायत इलेक्शंस में, 2019 के असेंबली इलेक्शंस में ऐसा लग रहा था कि बीजेपी जो थोड़ा आगे बढ़ती नजर आ रही थी उड़ीसा में, अब बैक एंड पे जा रही है। और नवीन पटनायक साहब पांचवां टर्म कर रहे हैं as a chief minister in Odisha. He is the undisputed leader of Biju Janata Dal and undisputed leader of Odisha. और ये जो ब्रजराज नगर का बाईपोल है, इसने ये चीज यहाँ पे प्रूव करके दिखा दी है। और इस बाईपोल के बाद एक कैबिनेट रीऑर्गेनाइजेशन किया है यहाँ पे नवीन पटनायक साहब ने। 11 मिनिस्टर्स को ड्रॉप कर दिया, कुछ नए मिनिस्टर्स लिए हैं, इन पुराने 11 मिनिस्टर्स से कुछ और काम करने के लिए बुलाया, और सब लोग यहाँ पे बिल्कुल मुंह बंद करके नवीन पटनायक की बात मान रहे हैं, कोई भी नवीन पटनायक को यहाँ पे क्वेश्चन नहीं कर रहा है। हाँ, ये अलग बात है कि बीजू जनता दल की सरकार और नवीन पटनायक के कुछ ऐसे डिसीजंस हैं जो कि थोड़े से कंट्रोवर्शियल हो रहे हैं, थोड़े से उनके अगेंस्ट एजिटेशन हो रहा है। जैसे कि for example Shri Jagannath temple Puri का ब्यूटिफिकेशन प्रोग्राम, इसको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं नवीन पटनायक साहब। जिस प्रकार से मोदी जी काशी विश्वनाथ कॉरिडोर प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट कर रहे हैं, नवीन पटनायक साहब श्री जगन्नाथ टेम्पल पुरी के प्रोजेक्ट को आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, बट इसके अगेंस्ट कहीं ना कहीं एजिटेशन हो रहा है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो कुछ भी बीजू जनता दल की सरकार कर रही है that is well within the bounds of law. फिर भाई जगन्नाथ सारका करके रायगढ़ के एक ट्राइबल लीडर हैं। अब ये कोई बहुत सीनियर ट्राइबल लीडर नहीं है, लेकिन जब इस बार कैबिनेट का रीशफल हुआ, इस रीशफल में जगन्नाथ सारका को बोला गया कि आप पहले आके शपथ लो। नॉर्मल कर जब भी मिनिस्टर्स वगैरह की शपथ ली जाती है, ठीक है ना, तो ऐसे केसेस में जो सबसे सीनियर मिनिस्टर होता है, जो कि उम्र में सबसे दराज होता है, सबसे बड़ा होता है, उसको नॉर्मल कर सबसे बोला जाता है पहले, या फिर जो पॉलिटिकल पार्टी में पुराना होता है उसको बोला जाता है कि आप पहले आके शपथ लो। बाकी मेंबर्स भी बोल देते हैं कि हाँ भाई आप सीनियर हो, आप आगे आके शपथ लीजिए। लेकिन यहाँ पे नवीन पटनायक साहब ने जगन्नाथ सारका, जो कि एक यंग ट्राइबल लीडर है रायगढ़ के, इनको पहले आके शपथ लेने को बोला। मतलब जो ट्राइबल आइडेंटिटी और ट्राइबल प्रो जो अप्रोच है बीजू जनता दल की, इसको यहाँ पे दिखाने की कोशिश की नवीन पटनायक साहब ने। इस प्रकार के बहुत से आप कह सकते हो सिंबॉलिक एक्सप्रे you know ये डिस्प्ले करते हैं बीजू जनता दल के ये नवीन पटनायक साहब। फिर भाई श्री मंदिरा परिक्रमा प्रोजेक्ट, ये मिस्टर नवीन पटनायक का टेंपल डेवलपमेंट प्रोग्राम है। ये भी जो भी बीजेपी के एफर्ट्स हैं आपके उड़ीसा के अंदर उसको ब्लॉक करने के लिए यहाँ पे लेके आया गया। ओके, तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर जो बीजू जनता दल लीडर नवीन पटनायक साहब ये अपना पहला फॉरेन टूर लेने वाले हैं, पिछले 10 सालों में पहली बार ये फॉरेन जा रहे हैं at the end of this month, और मोस्ट प्रॉब्ली उसके थ्रू ये स्टेट में बहुत सारी फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लाने की कोशिश करेंगे, उसमें काफ़ी सक्सेसफुल हो जाते हैं तो नो डाउट बीजू जनता दल के लीडर नवीन पटनायक को उड़ीसा के अंदर हरा पाना बीजेपी के लिए काफ़ी मुश्किल होगा। तो बीजेपी अपने प्लान्स चल रही है, बीजू जनता दल अपने प्लान्स चल रही है, और डेमोक्रेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे क्या मिलता है, लोगों को ऑप्शंस मिलते हैं एक अच्छे डेवलपमेंट के। क्योंकि देखिए अब जिसको सरकार में रखना है उसको कहीं ना कहीं डेवलपमेंट करनी पड़ेगी, वो डेवलपमेंट को इग्नोर नहीं कर सकता। फिर भाई false equivalence on prophet remarks in Delhi police FIR. देखिए ओमनी बस प्रोसिक्यूशन हो रहा है यहाँ पे। दिल्ली पुलिस ने एफआईआर जाहिर की, लेकिन उस एफआईआर में नुपुर शर्मा का भी नाम था, नवीन जिंदल का भी नाम था। अब ये दोनों लोग बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं प्रॉफिट साहब के ऊपर रिमार्क्स को लेके, तो इनके अगेंस्ट इंटरनेशनल रिवॉल्यूशन रहा है। डोमेस्टिक तो छोड़ ही दो, इंडिया के अंदर तो लोग नाराज हैं ही, पूरे देश से इनको गरियाया जा, दुनिया से इनको गरियाया जा रहा है। लेकिन दिल्ली पुलिस की तरफ से सिर्फ इन दोनों के अगेंस्ट एफआईआर रजिस्टर नहीं हुई है, दिल्ली पुलिस ने 30 और लोगों के ऊपर एफआईआर रजिस्टर की है। और इन 30 लोगों में किनका किनका नाम है, तो अगर आप देखो तो यति नरसिंहनाथ का भी नाम है, ये थोड़ी रिलीजियस भाषण देते नजर आए हैं, मुस्लिम्स की एथनिक क्लेंजिंग से रिलेटेड भाषण देते नजर आए हैं। फिर जर्नलिस्ट सबा नकवी का भी नाम है, ऑल इंडिया मजलिस मुत्तदी, ये जो मुस्लिमीन करके जो पॉलिटिकल पार्टी है, इसके लीडर असदुद्दीन ओवैसी का भी नाम है, हिंदू महासभा एक्टिविस्ट पूजा शकुन पांडे का भी नाम है। तो बहुत सारे लीडर्स का नाम दिल्ली पुलिस की एफआईआर में आ गया है। और दिल्ली पुलिस का क्या लॉजिक है, वो किस बेसिस पे एफआईआर फाइल करें? दिल्ली पुलिस का ये बोलना है कि हम जितने लोगों का भी नाम अपनी एफआईआर में ले रहे हैं, इन सब ने कहीं ना कहीं एनिमोसिटी फैलाई है, इन सबने इन्फ्लेमेटरी मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई है, ये सब यहाँ पे दोषी हैं, इन सब के अगेंस्ट केस यहाँ पे चलेगा। अब इस बात को लेके ये पॉइंट यहाँ पे बोला जा रहा है कि भाई जब स्पेसिफिक गलतियां हुई हैं तो आप स्पेसिफिक एफआईआर फाइल करो, लेकिन आप एक ओमनी बस एफआईआर, आप कह लो एक प्रकार की जनरल एफआईआर फाइल कर रहे हो जिसमें आप 30-32 लोगों को लपेट रहे हो। अब जब आप 30-32 लोगों को लपेट रहे हो तो आप एक या दो लोगों के खिलाफ प्रॉपर केस नहीं चला पाओगे। इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर तरीके से 1 2 3 जो लोग एक पर्टिकुलर तरीके के केस में इन्वॉल्व है उनके अगेंस्ट चलता है। लेकिन यहाँ पे आप सबको एफआईआर के अंदर खींच के ओवरऑल दिखा रहे हो कि हाँ भाई हम पब्लिक ऑर्डर में चीज़ों को रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, बट स्पेसिफिक तरीके से इन्वेस्टिगेशन नहीं चला रहे। क्योंकि जब लंबे एक बड़े गुट में लोगों को खींच लिया जाता है तो जो ओरिजिनल कल्प्रिट थे उनको नहीं पकड़ा जाता। हम बेसिकली ऑथर यहाँ पे ये कहने की कोशिश कर रहा है, सीधे सीधे लिखा नहीं है कि जो ओरिजिनल कल्प्रिट है वो नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल है, इनको पकड़ो, बाकियों को खींच रहे हो, बाकियों को खींच रहे हो तो बाकी लोगों पे ध्यान जाएगा, तो ऑब्वियसली बात है इन दो लोगों को प्रॉपर तरीके से सजा नहीं मिलेगी। कुछ इस प्रकार की बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं।
तो विलफुल ट्रांसग्रेशन ऑफ लॉ को टैकल करने के लिए आपने हर तरफ से लोगों को खींच लिया और दिल्ली पुलिस यहाँ पे बोथ साइडिज्म दिखा रही है। ऐसा किसका बोलना है? तो असदुद्दीन ओवैसी का बोलना है। ओवैसी का बोलना है कि भाई मुझे क्यों एफआईआर में खींच रहे हो, मैंने क्या गलती की है यहाँ पे। हालाँकि असदुद्दीन ओवैसी ने भी थोड़ा बहुत भड़काऊ भाषण दिए, हालाँकि इनका भाषण कहीं ना कहीं बीजेपी को टारगेट कर रहा था, नूपुर शर्मा और नवीन जिंदल को टारगेट कर रहा था। तो फिर ऑथर बोल रहा है कि इस प्रकार की जो एक्टिविटी होती है वो सही नहीं होती, इस प्रकार से जो पुलिस इन्वॉल्व करती है अपने आप को केसेस में वो सही नहीं है। पुलिस का बोलना, मतलब ऑथर का बोलना है कि जब भीम कोरेगांव केस हुआ था तो भीम कोरेगांव केस को पुलिस ने एक ऐसी कॉन्स्पिरेसी के थ्रू दिखाया था जैसे कि एक मॉइस्ट इंसरेक्शन हो रहा है, एक प्रकार की मॉइस्ट सेना बनाई जा रही है सरकार के अगेंस्ट। फिर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में जो प्रोटेस्ट हुए थे वहां पे भी एक कम्युनल कलर दे के सरकार ने यहाँ पे अरेस्ट करने शुरू कर दिए। तो बेसिकली सरकार का ये जो तरीका है, ये ऑथर यहाँ पे कह रहा है कि भाई एकदम से बहुत सारे लोगों को अरेस्ट कर लो, ठीक है ना, मास जस्टिस देने की कोशिश करो, केस को एक बड़ा आप कह लो एंगल दे दो, ये चीज़ें ओवरऑल स्पेसिफिक चीज़ों को इग्नोर कर देती हैं, एक बैलेंस्ड अप्रोच लेके नहीं चलती हैं। इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को यहाँ पे कुछ इंडिविजुअल्स को टारगेट, मतलब ऑथर ये बोल रहा है कि सिर्फ नुपुर शर्मा नवीन जिंदल को टारगेट करो, बाकी किसी ने कुछ नहीं किया, लेकिन बाकी लोगों को अरेस्ट करके आप केस के जो मेन प्रोविजन है उससे भटक रहे हो। कुछ इस प्रकार की बात यहाँ पे ऑथर कह रहा है। तो ठीक है भाई, दिल्ली पुलिस ने केस दायर किया। वैसे नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल के अगेंस्ट तो हमारे देश के बहुत से स्टेटों में एफ I R wide हो गई। अब काफ़ी बवाल भी हुआ, अभी आप देख ही रहे हो कि उत्तर प्रदेश हर जगह पे बवाल चालू है इन रिमार्क्स को लेके, काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है इंटरनली। बांग्लादेश ने तो ये तक बोल दिया कि हमारा इंटरनल मैटर ही नहीं है, अपना देखो आप। तो ये सब हो रहा है, इसके बारे में जो भी अपडेट्स होंगे मैं देता रहूंगा। और फिर on the US House panel probe into January six Capitol riots. देखिए कैपिटल राइट्स में जो बवाल हुआ था 6 जनवरी 2021 को, एक मॉब ने house of the US Congress पर अटैक कर दिया था Capitol हिल में, और ऐसा बताया गया था कि ये डब्ल्यू डोनाल्ड ट्रंप और उनके एनालाइज द्वारा किया गया। तो उस समय पे ऑफिशियली प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप पे ही थे। जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज थी उन्होंने शुरू में ही ये रिपोर्ट दी थी कि इस प्रकार का वायलेंस हो सकता है, लेकिन इस वायलेंस को टैकल करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने ग्राउंड लेवल पे कुछ भी नहीं किया। जब ये केस चल रहा है, इसकी पब्लिक हियरिंग चल रही थी, तो जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कमेटी की जो चेयरमैन है, वाइस चेयरवुमन है, इन्होंने बहुत सारी वीडियोस चलाई। किसकी? मिस्टर ट्रंप की, अटॉर्नी जनरल विलियम बार की और इनकी डॉटर इवांका ट्रंप की। और इन वीडियोस से ऐसा पॉइंट आउट हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप एक्चुअली में वायलेंस को इंस्टिगेट करने की कोशिश कर रहे थे। बहुत सारी इंटेलिजेंस रिपोर्ट को मिस्टर ट्रंप ने इग्नोर किया। Capitol हिल में नेशनल गार्ड का अगर डिप्लॉयमेंट कर दिया जाता तो जो ग्रुप्स आके यहाँ पे तरखाट मचा रहे थे, वायलेंस कर रहे थे, वो वायलेंस नहीं कर पाते। जैसे कि एक यहाँ पे फार राइट ग्रुप था प्राउड बॉयज नाम का, जिसने खतरनाक ऑर्गेनाइज्ड वायलेंस किया Capitol हिल में। इस वायलेंस को रोका जा सकता था, पब्लिक प्रॉपर्टी के नुकसान को रोका जा सकता था, कांग्रेस के मेंबर्स की जो लाइफ खतरे में डाली गई थी उसको रोका जा सकता था अगर सही समय पे डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पे एक्शन लेते, बट डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पे एक्शन नहीं लिया।
तो ये सब इल्ज़ाम डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर आज भी लगाए जाते हैं, उस समय पे भी लगाए गए थे। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर फोर्टीन्थ अमेंडमेंट यूज नहीं हो रहा है। अगर किसी लीडर के ऊपर आप फोर्टीन्थ अमेंडमेंट यूज कर लो तो फिर वो यूएस प्रेसिडेंट के ऑफिस के लिए रन नहीं कर सकता। अभी के लिए हालात कुछ ऐसे हैं कि भले ही यहाँ पे पब्लिक हियरिंग चल रही है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स कमेटी की, लेकिन इस कमेटी के पास ऐसी कोई स्पेशल पावर नहीं है कि वो प्रॉपर तरीके से डोनाल्ड ट्रंप को यहाँ पे पनिश कर पाए। डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर पनिशमेंट नहीं होगा, उनके ऊपर फोर्टीन्थ अमेंडमेंट इन्वोक नहीं होगा, तो there is very much a possibility कि 2024 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से डोनाल्ड ट्रंप फिर से खड़े होंगे। क्योंकि इस समय पे रिपब्लिकन पार्टी में डोनाल्ड ट्रंप जितना फेमस लीडर नहीं है। अभी भी जो डोनाल्ड ट्रंप के आइडियाज़ हैं, जो उनकी कंजर्वेटिव अप्रोच है, इसको बहुत हद तक यूएस में लोग पसंद करते हैं। जो कंजर्वेटिव तबका है, वाइट आबादी है यूएस की, वो बहुत हद तक डोनाल्ड ट्रंप को पसंद करती है। इनकी जो एंटी इमिग्रेशन पॉलिसीज थी ये लोग पसंद करते थे। तो there is a very much a possibility कि जब 2024 में इलेक्शन होंगे तो रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से डोनाल्ड ट्रंप कंपीट करेंगे। क्योंकि अभी के लिए जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की पब्लिक हियरिंग चल रही है कमेटी की, ये डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट कुछ बहुत ज़्यादा कंक्रीट लेके नहीं आ पाई, और लेके आ भी पाएगी तो इसके पास उतने राइट्स है नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप को office of the president of United States के रन करने से रोक सके। फोर्टीन्थ अमेंडमेंट भी डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट इन्वोक नहीं हुआ है। तो there is very much a possibility that Donald Trump will run for the office of president of the United States until and unless इनको बीच में ही डिस्क्वालीफाई ना कर दिया, जिसके आसार अभी के लिए थोड़े कम दिख रहे हैं। तो ये है ओवरऑल यहाँ पे दोस्तों एनालिसिस। आई होप आपको एनालिसिस में थोड़ा मजा आया होगा। video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। अगर आप चाहते हो कि मैं इस प्रकार के लेक्चर्स में थोड़े अमेंडमेंट्स करूं तो आप भी मुझे बता सकते हो। देखो मैं आपके लिए तीन वीडियो इसलिए लगाता हूँ, एक वन लाइनर है, एक करंट अफेयर्स है, एक डेली एडिटोरियल है। आज का जो करंट अफेयर्स है वो विनी सर ही लेके आएंगे। नॉर्मल अगर केसेस में मैं ही लेके आता हूँ, कभी कभी जब मेरे पास कम टाइम होता है तो विनी सर लेके आते हैं। अगर आपको इन वीडियो फॉर्मेट्स में कुछ चेंजेस करने हो तो अपने जो सजेशंस हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thank you for watching friends, video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Have a great day friends, good bye.